कॉन्शियंट हाइंस का अगर एलिवेट देखोगे, दस हज़ार रुपये के रेट से आने वाला प्रोडक्ट आज बीस हज़ार प्लस के रेट से बिकता है, क्योंकि उसके बगल में गांव था। लोग कहते थे कि यहाँ तो गांव है, नहीं अप्रिशिएट होगा, कौन आएंगे, इतना महंगा अपार्टमेंट यहाँ गांव में कौन खरीदने आएगा। तो वही प्रोजेक्ट है, आज अच्छा खासा रेंट और प्राइस है वो दे रहा है। क्रीसोमी जब डेवलप हुआ था सात हज़ार आठ सौ के रेट पे आया था, तो वहाँ पे रेट ऑलरेडी बहुत नीचे थे उस टाइम के अंदर। सेम वैसे ही अगर मैं इस प्रोजेक्ट की बात करूँ तो ये प्रोजेक्ट भी एक लिस्टेड डेवलपर का है, एक लिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर इसको बना रहा है। बहुत सारे लोगों के सवाल थे, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो डाली थी लोकेशन के बारे में, तो बहुत सारे सवाल थे भी, वो भी मैं आपसे शेयर करूँ। दोस्तों गुड़गांव के अंदर क्या आपको थ्री बी एच के तीन करोड़ के अंदर मिलता है? नहीं मिलता है। अगर आप अच्छे कॉन्ट्रैक्टर की बात करेंगे, अच्छे डेवलपर की बात करेंगे, लोकेशन अच्छी होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर नया होना चाहिए, क्या आपको मिलता है तीन करोड़ रुपए के अंदर एक बढ़िया थ्री बी एच के लमसम दो हज़ार स्क्वायर फीट के आसपास का साइज हो और आपका जो कॉन्ट्रैक्टर है वो बहुत अच्छा हो, लोकेशन बहुत अच्छी हो, इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी हो और आने वाला हो? तो जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे प्रोडक्ट के, के बारे में जिसमें आपको थ्री बी एच के इस बजट में मिल जाता है और बड़ा रीजनेबल प्राइस है। और इस प्रोडक्ट की प्रॉपर डिटेल से चीज़ें मैं समझाने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि ये जो है फ़ायदे का सौदा है। और यहाँ पे मैं कई ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूँ कि अगर मैं ये कहावत बोलूँ कि भाई कीचड़ में तो कमल खिलता है, ऐसे कई ऐसे प्रोजेक्ट थे जिन्होंने ऐसे टाइम पे आए थे कि वहाँ पे लोग लेना पसंद नहीं करते थे, आज उन्हीं प्रोडक्टों ने सबसे ज़्यादा एप्रिसिएशन कमा के दिया। कॉन्शियंट हाइंस का अगर एलिवेट देखोगे, दस हज़ार रुपये के रेट से आने वाला प्रोडक्ट आज बीस हज़ार प्लस के रेट से बिकता है, क्योंकि उसके बगल में गांव था। लोग कहते थे कि यहाँ तो गांव है, नहीं अप्रिशिएट होगा, कौन आएंगे, इतना महंगा अपार्टमेंट यहाँ गांव में कौन खरीदने आएगा। तो वही प्रोजेक्ट है, आज अच्छा खासा रेंट और प्राइस है वो दे रहा है। दूसरा अगर इसी का एग्जांपल लोगे तो क्रीसोमी, क्रीसोमी जब डेवलप हुआ था सात हज़ार आठ सौ के रेट पे आया था, तो वहाँ पे रेट ऑलरेडी बहुत नीचे थे उस टाइम के अंदर, और जो विजिट करने जाते थे तो गांव के अंदर से रास्ता था या टूटा फूटा था, क्योंकि उस time Dwarka express under construction था। और क्रीसोमी के सामने जो सी पी आर है इतना मेजर पार्ट उभर के नहीं आया था, तो ग्लोबल सिटी का वहाँ पानी भरा रहता था। तो लोग वहाँ भी कहते थे कि ये तो बहुत ही ज़्यादा रेट है, डबल रेट के ऊपर ये प्रोडक्ट लेके आया, लेकिन आज वही प्रोडक्ट है आपको बीस हज़ार रुपये के आसपास का रीसेल होता हुआ नजर आ रहा है। सेम वैसे ही अगर मैं इस प्रोजेक्ट की बात करूं तो ये प्रोजेक्ट भी एक लिस्टेड डेवलपर का है, एक लिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर इसको बना रहा है। अच्छा खासा लेआउट है, सारी चीज़ें आपको डिटेल से समझाने वाला हूं विद लोकेशन, विद आपको प्रोजेक्ट किस हिसाब से दिखता है और लेने का बेनिफिट, विद आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूं। बस वीडियो पूरा देख लेना।
फिर बताना कि हाँ ये सच में इस टाइप की चीज़ें हैं। बहुत सारे लोगों के सवाल थे, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो डाली थी लोकेशन के बारे में, तो बहुत सारे सवाल थे भी, वो भी मैं आपसे शेयर करूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू से मैं क्लियर से आपको समझाते हुए इस प्रोजेक्ट के ऊपर लेके चलता हूँ। तो मैं आ गया हूँ गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड के ऊपर और ये सेक्टर है आपका फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन को आप जानते हो, फिफ्टी एट सामने। तो ये आपका कॉन्शियंट हाइंस का एलिवेटर, जब ये प्रोजेक्ट आया था तो ये पीछे ना गांव है, ठीक है, और यहाँ पे अफोर्डेबल कूड़ा कड़कट, यहाँ पानी भरा रहता था, ये इस एरिया में पूरा पानी रहता था। तो यहाँ पे मेन साठ मीटर रोड से एंट्री है, क्योंकि ये रोड बना हुआ है, ठीक है, ये रोड बना हुआ है और यहाँ पे ये पीछे गांव है सारा। उसके बाद है महिंद्रा लोमिनारे। तो यहाँ पे इनकी जो कंस्ट्रक्शन है, माईवन कंस्ट्रक्शन का प्रोडक्ट यहाँ पे बना रहे हैं, अच्छी खासी वो है। अभी इस टावर की इस टावर की पोजीशन आना बाकी है, बाकी की पोजीशन आ चुकी है। आसपास का अगर मैं एस पी आर रोड से सेक्टर अस्सी की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे cyber city two, S P R का national highway N H eight, C P R, dwarka expressway, ये जंक्शन है। तो मैं आपको चीज़ लेके जा रहा हूँ पार्क कॉन्शियंट का दूसरा नया प्रोजेक्ट है पार्क सेक्टर अस्सी के अंदर, वो बहुत खूबसूरत है। तो लोकेशन को सबसे पहले समझते हैं हम। एस पी आर रोड पे सेक्टर सेवेंटी फाइव, उसके बाद आपका साइबर सिटी टू, जहाँ पे डी एल एफ प्लान कर रहा है तकरीबन ढाई सौ एकड़ की कमर्शियल एक्टिविटी को डेवलप करने के लिए। एस पी आर रोड एक छोटा सा टुकड़ा जो कि एलिवेटेड पास हो गया है, कंप्लीट एलिवेटेड बनाया जाएगा, जिसको सोना रोड एलिवेटेड कॉरिडोर से आपका dwarka expressway C P R road के डायरेक्ट कनेक्ट किया जाएगा। ये आपका एस पी आर रोड है, यहीं से ये रोड जाता है, हिट करता है सीधा सेक्टर अस्सी के अंदर। और अकेला एक ऐसा रोड जो सीधा आपको द्वारका, आपका नेशनल हाईवे एन एच eight के बाद पैरेलल चलने वाला रोड यही है, जिसके बाद कोई डेवलपमेंट नहीं है, सारा खाली और एन जी टी एरिया आता है, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे इसी रोड पे शुरू हो जाती है मारुति सुजुकी का ये प्लान। इधर की बात करूँ तो सेक्टर सेवेंटी फाइव ये as a commercial sector develop होना है। अब आपके माइंड में ये भी आएगा कि ये तो बहुत टाइम लगेगा, बिल्कुल लगेगा जी, बिल्कुल टाइम लगेगा, क्योंकि आपकी प्रॉपर्टी तभी तो आपकी धीरे धीरे बनेगी, क्योंकि गुड़गांव को बसने में तकरीबन उन्नीस सौ सत्तर से लेके देख लो और आज का टाइम देख लो कि कितना टाइम हो गया है, तब ये रेट पहुंचे हैं। और गुड़गांव कहाँ था कहाँ था, आज आप इसी वजह से आप गुड़गांव के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। डी एल एफ परिवाना, इस परिवाना को भी बनने में बहुत टाइम लगेगा, यानी पाँच साल का टाइम लगेगा। यहाँ पे डी एल एफ की छह सौ एकड़ की डेवलपमेंट आ रही है एस पी आर रोड से सेक्टर अस्सी तक की। तो आप सोचो कि यहाँ पे रेट कैसे जंप होते हुए जाएंगे, क्योंकि गुड़गांव में तीन मेजर रोड आते हैं। सबसे पहले गोल्फ कोर्स रोड, गोल्फ कोर्स रोड के ऊपर बहुत प्रीमियम रेट हुआ करते थे, उसके बाद रेट फिसल के आगे गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे, फिर रेट आ गए आपके dwarka expressway new gurgaon का ये हिस्सा। तो अब ये हिस्सा बचा हुआ है एस पी आर रोड से कनेक्टेड। तो इस एरिया के अंदर डी एल एफ एक्टिव हो गया है, क्योंकि डी एल एफ ने यहाँ पे मेट्रो का प्लान बनाना ही बनाना है, क्योंकि साइबर सिटी से कनेक्ट करेगा उसके बाद डी एल एफ जहाँ होता है आप जानते हैं, कनेक्टिविटी, रोड्स, सब कुछ डेवलपमेंट यहाँ बनती है। तो छह सौ एकड़ की रेजिडेंशियल कमर्शियल एक्टिविटीज यहाँ डी एल एफ की आनी है आने वाले टाइम में। लेकिन जब आप समझदार होगे, हो सकता है ये औकात से बाहर हो जाएगी चीज़ें, क्योंकि आज ही डेवलपमेंट जब उभर ही जाएगी तो फिर फ़ायदा क्या है इन्वेस्टमेंट करने का। इन्वेस्टर वो होता है जो फ्यूचर की डेवलपमेंट को समझते हुए इन्वेस्ट करता है। सेक्टर उन्यासी बिल्कुल ही अलग ही सेक्टर, ये भी तकरीबन seventy seventy five percent occupied हो चुका है। यहाँ पे प्रोडक्ट आ चुके हैं, एम थ्री एम यहाँ प्रोडक्ट ले आया है, मैप्स को माउंट विले का प्रोडक्ट है ये। अब एम थ्री एम का आ, आपका कहते हैं कि गोल्ड स्टेट टू के रूप में यहाँ पे आने वाला है। उसके बाद गोदरेज के प्रोजेक्ट, हर लिस्टेड डेवलपर यहाँ, ये सेक्टर सेवेंटी एट जिसके अंदर आ, आपका सन सिटी यहाँ प्लान कर रहा है, डी एल एफ यहाँ प्लान कर रहा है, बहुत सारे डेवलपर यहाँ पे अच्छे खासे रेट के अंदर प्लान कर रहे हैं। और सबसे अच्छा इन्वायरमेंट एरिया दोस्तों यहीं पे है, कोई ज़्यादा दूर नहीं, क्योंकि हम इस एरिया में जाते नहीं हैं इसलिए थोड़ा दूर लगता है। और अब ये रोड प्रॉपर कनेक्टेड है, देख रहे हो पूरे व्हीकल यहाँ से जाते हैं सीधे एन एच एट के ऊपर जाके कनेक्ट होते हैं। तो यहाँ से ज़्यादातर जिसको S K R extension Sohna road जाना है तो यहाँ से ये रास्ता लेते हैं, तो जयपुर जाना है, आपके मानेसर जाना है तो अप डाउन इस एरिए से करते हैं। आप देख रहे हो स्कूल एल्पाइन, काफ़ी एक, एक दो ने कमेंट किया था कि स्कूल की एक्टिविटी नहीं है, एल्पाइन स्कूल है, और भी मैं आपको बताऊंगा। सिग्नेचर के अफोर्डेबल है, यहाँ पे M three M Antilia hills है, ये रोड सीधा पहाड़ियों के अंदर से एन जी टी एरिया दस हज़ार एकड़ का ग्लोबल सफारी पार्क यहाँ पे डेवलप किया जाना है। दो सौ सत्तर एकड़ की Karma lake green area with golf, N G N S G का यहाँ पे बहुत बड़ा लैंड पार्सल सोलह सौ एकड़ के अंदर एन एस जी डेवलप किया गया है। ये है कॉन्शियंट की साइट पार्क की, और ये सामने national highway N H eight, सिर्फ डेढ़ सौ मीटर का डिस्टेंस आपकी साइट से नेशनल हाईवे एन एच eight का पड़ता है। इसके सामने इधर की बात करो तो सेक्टर अठहत्तर, इधर की बात करो तो सेक्टर अस्सी, तो ये बीच में साठ मीटर का रोड बनना है और मेजर साठ मीटर रोड से ही इस प्रोजेक्ट की एंट्री है। और ये कंप्लीट साइट है साढ़े पाँच एकड़ की, ठीक है। आगे मैं आपको प्रोजेक्ट की डिटेल्स डिस्कस करूंगा। साढ़े पाँच एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। उस इस प्रोजेक्ट की अगर बैक साइड की बात करूँ तो इन्वायरमेंट है दो सौ सत्तर एकड़ का कर्मा का ग्रीन एरिया। ये जो साठ मीटर रोड है ये इसी रोड से आपकी जंगली सफारी पार्क की एंट्री होनी है, जो आगे सेक्टर उन्यासी के अंदर से होता हुआ आपको कनेक्ट किया जाएगा, जो गुड़गांव के ऊपर से एक मेजर रोड होगा उसी से ये कनेक्टेड होगा। इसी एरिए के अंदर अगर देखा जाए तो सेक्टर अस्सी H S I D C का पार्ट आता है। H S I D C ने यहाँ ऑक्शन किया था और यहाँ पाँच सौ करोड़ तक का लैंड पार्सल खरीदा गया था, जिसमें से एक लैंड पार्सल कॉन्शियंट का था। कॉन्शियंट ने यहाँ पाँच पॉइंट छह एकड़ का लैंड पार्सल खरीदा गया था। उसके बाद यहाँ पे एल्डिको ने लैंड पार्सल खरीदा। उसके बाद यहाँ पे आयरिस त्रेहान आयरिस ने यहाँ पे ख़रीदा हुआ है, आसियाना ने ख़रीदा हुआ है। ये सेक्टर अस्सी है कहाँ है और ये डेवलपमेंट है H S I D C के अंदर। H S I D C यहाँ इंटरनल रोड बनाना शुरू कर दिया है। आपने देखा होगा जैसे कि सेक्टर अठहत्तर में कोई भी इंटरनल रोड नहीं है, लेकिन अस्सी की डेवलपमेंट शुरू हो गई है, इंटरनल रोड बनने शुरू हो गए हैं। कभी विजिट करना। और आप देख रहे हो ये आपका national highway N H eight sector seventy eight, जो कि D L F other premium developer यहाँ पे आने हैं। यहाँ से यहाँ तक का डेढ़ सौ मीटर का डिस्टेंस है और फ्रंट में यहाँ पे एक कॉलेज पास है, कॉलेज आएगा यहाँ कोने के ऊपर, क्योंकि ये वाली जो बेल्ट है ये इंस्टीट्यूशनल बेल्ट है। इसके साथ साथ यहाँ सारे एजुकेशन ही आना है। एक भाई ने कमेंट किया था कि यहाँ पे कोई स्कूल वगैरह आसपास नहीं है, यहाँ इतने स्कूल आने हैं बहुत ज़्यादा। उसके बाद यहीं से यहाँ जो डी एल एफ पर अल्टी ये अल्टीमा है, इसके बगल में D P S international Saint Xavier school active हैं आज के दिन। उसके बाद ये चार सौ एकड़ की वाटिका की डेवलपमेंट, उधर से फिर यहाँ पे H S I D C का ये पार्ट आता है सेक्टर इक्यासी का। तो यानी आपके पाँच सौ मीटर के रेडिएशन की अगर बात करूँ तो मेजर तो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी है, कनेक्टिविटी रेडी है और इस national highway N H eight के साथ साथ जाना है आर आर टी एस, और आर आर टी एस का स्टेशन ही मानेसर में बढ़ेगा, जो कि यहाँ से पाँच सौ मीटर का डिस्टेंस पड़ता है सेक्टर वन के लिए। तो पाँच सौ मीटर पे आपको आर आर टी एस का स्टेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी किसी प्रोडक्टों को इतना इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ से साइबर सिटी आप आराम से जा सकते हैं, गाड़ी की ज़रूरत नहीं मिलेगी, क्योंकि फ्यूचर इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर डिपेंड होता जा रहा है। आप फ्यूचर को ट्रैक करोगे तो बेटर इन्वेस्टमेंट कर पाओगे। ये national highway N H eight है और ये साइट है, तो ये सिर्फ इतना डिस्टेंस है। एन एस जी सोलह सौ एकड़ के अंदर एन एस जी बसी हुई है पीछे, क्योंकि कोई डेवलपमेंट नहीं आना। एन जी टी का एरिया आता है। ये लास्ट सेक्टर है गुड़गांव का, जिसके में डेवलपमेंट, उसके बाद डेवलपमेंट सीधी सिधरावली में जाके है। उसके बीच में सारा का सारा एन आपका H S I D C वगैरह का ये लैंड पार्सल आता है। आपको मैंने सारी लोकेशन समझा दी, बहुत कुछ अभी बचा है, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे ऐसी ऐसी चीज़ें जो आप मिलके हम डिस्कस करेंगे इस प्रोजेक्ट के लिए। अब मैं थोड़ा प्रोजेक्ट की डिटेल बता देता हूँ, प्रोजेक्ट क्या है, कैसे क्या पेमेंट प्लान है, क्या बेनिफिट आपको मिल सकते हैं। तो बोर्ड के ऊपर चलते हैं दोस्तों, एक बार प्रोजेक्ट का आपको एलिवेशन वॉक थ्रू दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये चीज़ें दिखती हैं, प्रोजेक्ट किस तरीके से दिखता है, क्या फसाड आना है, किस हिसाब से दिखना है। ये प्रॉपर आपका एलिवेशन आता है प्रोजेक्ट का। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर मेन एंट्रेंस आपका आता है वो साठ मीटर का आता है, और जो इसके ऊपर आप देख रहे हो साइकिलिंग ट्रैक आपका एलिवेटेड है। किसी प्रोजेक्ट में आपको साइकिलिंग ट्रैक एलिवेटेड नहीं देखने को मिलेगा, जो कि इसमें स्पेशल है।
सभी टावरों का view club facing, pool facing का आएगा। आप देख रहे हो सारा का सारा एलिवेटेड है, उसके नीचे सारा ग्रीन एरिया है, जीरो व्हीकल मूवमेंट इस प्रोजेक्ट के अंदर आता है। दो एकड़ का प्रोजेक्ट आपको पूरा सेंट्रल ग्रीन मिलता है। तकरीबन सिक्सटी थाउजेंड के आसपास का आपको क्लब हाउस का स्पेस मिलता है, स्विमिंग पूल मिलता है और ट्रिपल हाइट लॉबी आपको प्रोजेक्ट की मिलती है। प्रॉपर तरीके से हर एमिनिटीज इस प्रोजेक्ट के अंदर डिजाइन की गई है। एक छोटे से स्पेस के अंदर अगर फसाड देखोगे तो अलग अलग टावरों की अलग अलग लॉबी आपको नज़र आती है। तो हर चीज़ डेवलप की गई है इस प्रोजेक्ट में। शापूरजी पालमजी कंस्ट्रक्शन पार्टनर है इसके अंदर, कॉन्शियंट ऑलरेडी एक्सपीरियंस डेवलपर है, कई ऐसे प्रोजेक्ट इन्होंने डेवलप किए हैं। उसके बाद आपको मैं एक बार थोड़ा सा साइट का लेआउट और थोड़ा आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा मैं बता देता हूँ, ये टावर नंबर वन है जो है ट्वेंटी थ्री स्टोरी का, tower number one and tower number two ये आपका है जी प्लस ट्वेंटी सिक्स स्टोरी का, और टावर नंबर थ्री ये है आपका ट्वेंटी नाइन स्टोरी का, ठीक है। और टावर नंबर फोर ये है आपका फोर आ गया थर्टी फोर स्टोरी का, ठीक है। टोटल लैंड की अगर मैं बात करूं फाइव पॉइंट सिक्स एकड़, टोटल यूनिट की अगर मैं बात करूं तो चार सौ अड़तालीस यूनिट टोटल इसमें आ जाती है। उसके बाद अगर मैं इसमें साइज़ की बात करूं तो साइज़ मैं आपको आगे डिस्कस करूंगा क्योंकि कई साइज़ इसके अंदर आ जाते हैं। ये जो टावर है ये है फोर बी एच के का टावर, यानी four point five B H K, अट्ठाईस सौ पच्चीस स्क्वायर फीट का साइज़ इसके अंदर है। और ये जो है ये फोर टू कोर अपार्टमेंट है, दो यूनिट इधर है, दो यूनिट उधर, कर्मा फेसिंग की आपको मिलेगी जो कि इन्वायरमेंट की होगी। बाकी जो टावर हैं इसमें ये जो इधर की फेसिंग सारी कलर फेसिंग आ गई। उसके बाद आपकी national highway N H eight facing आएगी, पीछे से एन एच एट है तो पीछे की यूनिट की आपकी नेशनल हाईवे एन एच eight की जो फेसिंग है वो आपकी यहाँ पे मिलती है। और सबके सामने ये वाला जो हिस्सा है ये सारा क्लब और ग्रीन हिस्सा है। ट्रिपल हाइट लॉबी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। मॉडल रेडी है, अगर मॉडल देखना चाहते हैं आपको मॉडल दिखा सकते हैं। दोस्तों प्रोजेक्ट डिटेल को समझते हैं। टोटल लैंड पार्सल आपका फाइव पॉइंट सिक्स एकड़ का हो गया। टोटल यूनिट की बात करें तो चार सौ अड़तालीस यूनिट है, ज़्यादा यूनिट नहीं है। फोर टू कोर अपार्टमेंट है। इसमें थ्री बी एच के की बात करें उन्नीस सौ पैंतालीस, बाईस सौ पचानवे, तेईस सौ पचानवे, तेईस सौ पचपन और three point five B H K की बात करूँ तो तेईस सौ पच्चीस और तेईस सौ पचहत्तर। ये सारी एल शेप की बैल्कनी इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगी। अकेला साइज़ है four point five B H K का, जिसमें अट्ठाईस सौ पच्चीस स्क्वायर फीट का साइज़ आपको देखने को मिलता है। ये इतने साइज़ हैं, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टार्ट वो कर सकते हैं। मिनिमम वो देखोगे तो थ्री थ्री करोड़ से यहाँ से प्रॉपर्टी शुरू हो जाती है। थोड़ी प्राइस लिस्ट के बारे में और पेमेंट प्लान के बारे में और हम डिस्कस कर लेते हैं। तो प्राइस की बात करते हैं, आप बताना कि ये वाला जो प्राइस है ये सही है या नहीं है। थ्री बी एच के ठीक है। और three point five B H K का जो प्राइस आपको देखने को मिलेगा वो है जी पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का, ठीक है, ये आपको प्राइस मिलता है। उसके बाद four point five B H K का जो प्राइस आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये का, ये प्राइस है जी। इसमें इस इन दोनों में ऐड क्या है आपका, क्लब, दो car, E D C and I D C, ये इस प्राइस के अंदर ऐड है। प्लस है तो आपका P L C, G S T पाँच परसेंट, I F M S डेढ़ सौ रुपये के आसपास, ये पार्ट आपका ऐड प्लस है इस प्राइस से। इस प्राइस के अंदर आप ये देखो कि क्या इस जैसी लोकेशन, इस जैसा आपको डेवलपर, कॉन्ट्रैक्टर पार्टनर क्या आपको मिलता है इस रेट के अंदर। और अगर मैं पेमेंट प्लान भी डिस्कस करूंगा तो आपको वो भी चीज़ें काफ़ी अलग दिखाई देंगी आपको कि हाँ ये भी सही है। अगर मैं इसके अंदर अभी अगर आप प्रॉपर्टी बाई करते हैं तो इसके अंदर पाँच सौ रुपये का आपको इनॉग्रल डिस्काउंट अभी प्रोवाइड होता है, क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं, ये फेस्टिवल है, क्योंकि रेट रिवाइज होना है अभी, क्योंकि ऑलमोस्ट तीन सौ यूनिट के आसपास ये सोल्ड कर चुके हैं, क्योंकि उसके बाद ये अब रेट रिवाइज करने का प्लान कर रहे हैं ताकि जिन लोगों ने लिया है उनको प्रॉफिट यहाँ पे मिले, क्योंकि उसके बाद ये नेक्स्ट जो फेस है वो ओपन होगा एक अच्छे खासे रेट के ऊपर। तो इसका बेनिफिट भी अगर उठाते हो तो मान लीजिए आप थ्री बी एच के लेते हो तो पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आपको ये प्रॉपर्टी पड़ती है, plus G S T plus I F M S plus P L C, तो ये मोटा मोटा तीन करोड़ के आसपास की चीज़ आपको मिल जाती है। इसके अंदर अब मैं पेमेंट प्लान के बारे में भी बात कर लेता हूं। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो आपको टाइम पे मिलती भी रहे और हमारा भी हौसला थोड़ा सा और अच्छा हो। और ये जो प्रॉपर्टी है ना दोस्तों, सच में पैसा बनाने वाली प्रॉपर्टी है, क्योंकि ये है लंबी इन्वेस्टमेंट। और आप पोजीशन तक जाने के लिए आप जब मैं अभी पेमेंट प्लान आपसे डिस्कस करूँगा ना, वो काफ़ी आपको ये लगेगा कि हाँ ये चीज़ें काफ़ी ठीक हैं इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। प्लान क्या है इसके अंदर वो बात करते हैं। सबसे पहले आपने जैसे कि बुकिंग अमाउंट देना है पंद्रह लाख रुपए का, ठीक है, और आपको बुकिंग होने के बाद थर्टी डेज के अंदर आपने nine point five percent payment करनी है। इसके ऊपर आपका बी बी ए एग्जीक्यूट है वो हो जाएगा, बी बी ए बन जाएगा, साथ में आपकी अलॉटमेंट हो जाएगी प्रॉपर्टी की, ठीक है। उसके बाद सिक्सटी डेज और बुकिंग, ठीक है, आपने टेन पॉइंट फाइव परसेंट आपने देना है। ये पार्ट आप लोन से दे सकते हैं। तो यहाँ से मैं वैसे लिख देता हूँ, अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो लोन आपका स्टार्ट हो जाता है। फिर वन ट्वेंटी डेज, ठीक है, वन ट्वेंटी डेज में आपने कितना देना है, दस परसेंट, ठीक है, ये भी आप लोन से दे सकते हैं। यानी अगर आप शुरू का, अगर मैं पेमेंट प्लान की बात करूं, थर्टी, थर्टी फाइव और थर्टी फाइव का ऑप्शन है, ठीक है। अब ये जो आपने सिर्फ दस परसेंट दे के ट्वेंटी परसेंट आपने बाई लोन कर दिया, सेल्फ फंडिंग अभी आपने बचा रखी है। उसके बाद जो नेक्स्ट जो पेमेंट प्लान जाएगा आपका, यानी थर्टी फाइव परसेंट का, वो जाएगा टॉप फ्लोर का जो स्लैब है उसके ऊपर थर्टी फाइव परसेंट जाएगा। थर्टी परसेंट जाएगा आपका जब ओ सी अप्लाई होगी, और पाँच परसेंट पेमेंट जाएगी ऑफर ऑन पोजीशन के ऊपर। यानी आप ये सोचो कि भाई आज आपने सिर्फ दस परसेंट की पेमेंट कर दी, ठीक है, दस परसेंट की पेमेंट करने के बाद आपने तीस परसेंट करनी थी, दस आपने सेल्फ की, बीस परसेंट का पार्ट आपने बाई लोन कर दिया, ठीक है। और नेक्स्ट जो तीन साल है, यानी थ्री ईयर तक आपकी आ, जो डिमांड है वो नहीं आनी है, यानी टॉप फ्लोर आने में तीन साल तो लगते ही लगते हैं, उसके बीच में कोई डिमांड नहीं है। तो तब तक ये प्रॉपर्टी स्ट्रक्चर तक पहुंच जाएगी, आसपास का जो डेवलपमेंट है वो उभर जाएगा, अच्छा खासा जो डेवलपमेंट है वो एक अच्छा पार्ट ले चुका होगा, आसपास के जो डेवलपर हैं वो आ चुके होंगे, रेट रिवाइज कर चुके होंगे, और तब तक आपका जो एंड यूज़र है वो इस साइड आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि तीन साल बहुत ज़्यादा है। और अगर मैं पोजीशन तक की बात करूं तो पोजीशन तक अगर आपका पार्ट है तो वो है फाइव ईयर्स का, ठीक है। आज आप ये मान लीजिए पंद्रह हज़ार रुपये में आप यहाँ पे प्रॉपर्टी खरीदते हैं, मैं मरे से मरा कहता हूँ कि भाई जब तक पोजीशन होती है, मैं कहता हूँ फाइव ईयर की बात करूँ, ठीक है, कि पाँच साल बाद क्या होगा, मैं अगले पाँच साल में कहता हूँ कि सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का आपको अप्रिसिएशन मिलेगा अगले पाँच साल, तो भी अच्छी इन्वेस्टमेंट है, बुरी कहाँ है। अगर मरे से मरा पाँच हज़ार रुपये का हो सकता है, यहाँ पे ज़्यादा आएगा, क्योंकि डी एल एफ साथ के साथ उस एरिए को डेवलप भी कर रहा है और बसा भी रहा है अच्छे खासे रेट पे, H S I D C development ला रहा है, क्योंकि वो जो सेक्टर वो लास्ट डेवलपमेंट, उसके बाद कोई रेजिडेंशियल पार्ट ही नहीं है, क्योंकि आपको फिर मानेसर से आगे बहुत आगे आप तक आपको पहुंचना पड़ेगा। ये बेनिफिट है। अगर इसके अंदर भी आपको कुछ बेस्ट डील चाहिए तो दोस्तों मिल सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको बेस्ट डील प्रोवाइड हम करा देंगे। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो डिस्कस करनी है आप लोगों से, क्योंकि वो हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सकते हैं।
तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि इस एरिए की अभी बहुत सारी वीडियो अभी आनी बाकी है। इस एरिए में पोटेंशियल है दोस्तों, ये इन्वेस्टमेंट है, पैसा है, इसलिए हम चाहते हैं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल है उसको ज़रूर ऑन कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन जैसे वीडियो डालें आप तक पहुंच सके। और आप हमारा टेलीग्राम और WhatsApp channel को ज़रूर ज्वाइन कर लें। दोस्तों अगर आपके पास छोटी मोटी कोई भी सेल्फ फंडिंग है तो आप मिल सकते हैं, उसके ऊपर हम बहुत अच्छी आर ओ आई आप तक को कुछ ऐसी प्रॉपर्टी है जिसके अंदर हम गेन करवा सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, मिल सकते हैं, प्लानिंग समझ सकते हैं, किस तरीके की डेवलपमेंट आगे आने वाली है इस एरिया के अंदर वो समझ सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.